ठीक है ना। तो जैसे बड़ी बड़ी कंपनी वोल्टास वगैरह तो मैंने कई जगह देखा है, जब गर्मी का सीजन आता है तो ये लगे हुए होते हैं। तो एडवर्टीजमेंट कॉमन पॉइंट पहले ले रहा हूँ। एडवर्टीजमेंट से क्या तीनों की मदद हुई है? होलसेलर ने मैन्युफैक्चरर की भी मदद की by way of advertisement, by way of advertisement इसने रिटेलर की भी मदद कर दी और सोसाइटी की भी मदद कर दी इसने, ठीक है। अब एक एक करके देखते हैं। इस केस के अंदर ये कितना डिमांड चाहिए, कितना क्वांटिटी बेच सकता है, ये ये किसको बताएगा कि भाई माल की तो कम खपत चल रही है या बहुत डिमांड आ रहा है, भाई बनाओ जल्दी जल्दी माल बनाओ, आप कस्टमर सारे वापस जा रहे हैं, बोल सकता है। तो सबसे पहला point, provide information about demand. Demand का मतलब क्या है कि कितना लोग पब्लिक इसको मांग रही है, क्योंकि ये अपने हिसाब से करोड़ों यूनिट नहीं बना देगा, ये वेट करेगा। होलसेलर बोलेगा फोन करके भाई मुझे दस हजार यूनिट चाहिए। अगर होलसेलर बोलता है कि मुझे दस हजार यूनिट चाहिए तो ऐसे सिचुएशन में ये फिर माल बनाना स्टार्ट करेगा। इसने बोला मुझे दस हजार यूनिट चाहिए तो मतलब डिमांड है ये। तो सबसे पहला point, provide information about demand. कौन किसको डिमांड की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है? होलसेलर मैन्युफैक्चरर को। क्या इसको सर्विस दे रहा है एक तरीके से? ये दे रहा है। Acting as a middle man, acting का मतलब ये मिडल मैन की तरह काम करता है, यहां से सारी इंफॉर्मेशन ले रहा है और यहां दे रहा है, तो एक मिडल मैन हो गया। तो मिडल मैन के तरीके से ये काम करता है। इसके बाद प्रोवाइड फाइनेंशियल हेल्प। अब ये बोलता है कि भाई एक काम करो, आप दस हजार यूनिट बना दो, तो मैन्युफैक्चरर बोलेगा भाई ऐसे तो नहीं बनेगा, माल वाल हम लाएंगे तभी तो बना के देंगे, थोड़े पैसे एडवांस भिजवा दो। तो ये पैसे एडवांस देगा, फिर उसी पैसे से ये क्या करेगा मैन्युफैक्चरर, माल खरीद के लाएगा और फिर बनाएगा। कपड़े के काम में मैंने अक्सर देखा है, कपड़े के काम में अगर मुझे मान लो कि हजार पीस कोई शर्ट चाहिए तो मैं बोलूंगा भाई हजार पीस शर्ट, तो बोले थोड़ा एडवांस दे दो, आपका माल तैयार करवा देते हैं। वो एडवांस क्यों मांग रहा है पता है? दो रीजन है। ये जो एडवांस मांग रहा है मैन्युफैक्चरर, दो, एक तो उसको भरोसा हो जाए कि ये लेगा मेरे से माल, और दूसरा माल बनाने के लिए जो सामान लाएगा उसके लिए थोड़ा मदद मिल जाए। तो दूसरा है क्या, तीसरा क्या है, प्रोवाइड फाइनेंशियल हेल्प हो रहा है। पहला पॉइंट क्या था हमारा, डिमांड के बारे में बताना, दूसरा मिडल मैन, तीसरा फाइनेंशियल हेल्प करवा रहे हैं, ठीक है। Fourth point, providing assistance in advertisement goods, अभी बताया मैंने एडवर्टीजमेंट असिस्टेंस में ये करवा रहा है काम, तो इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। Provide storage facility, storage facility provide करता है, सारा माल बना के ये अपने गोडाउन में ले लेता है, तो अपने पास स्टोर कर रहा है, तो स्टोर कर रहा है। अगर ऐसा होता कि बोलता भाई तुम अपने पास ही रखो तो इसको प्रॉब्लम हो जाता। इससे बल्क क्वांटिटी में माल बनवाता है और ये खरीद के अपने गोडाउन में रख लेता है, तो कहीं ना कहीं ये स्टोर कर रहा है और इसकी भी मदद कर रहा है, तो स्टोरेज फैसिलिटी हो गया हमारा। आपका इसके बाद है आपका एक्टिंग या फिर इसको एक मिनट, हाँ, achieving, achieving economic production. Economic production, economic production का मतलब, इकोनॉमिक का मतलब है यहाँ पे सस्ता, सस्ता, ठीक है ना। इकोनॉमिक प्रोडक्शन का मतलब जब ये जितने लार्ज क्वांटिटी में इसको ऑर्डर देगा उतना ही सस्ता माल ये इसको बना के देगा, है कि नहीं। अगर मैं बोलूं भाई दस क्वांटिटी बनाओ तो महँगा मिलेगा, बोलो पचास बनाओ तो थोड़ा सस्ता, सौ बनाओ तो उससे सस्ता। तो ये अगर इसको डिमांड ज्यादा करेगा तो ये सामान सस्ता बनाए या महँगा बनाए डिपेंड करेगा होलसेलर के डिमांड पे। अगर इसका ज्यादा डिमांड है तो क्या अचीव कर पाया इकोनॉमिक प्रोडक्शन का मतलब बहुत सस्ते रेट पे प्रोडक्शन को इसने क्या करा, बना दिया। तो देखो मैंने यहाँ पे छह पॉइंट लिखा है। हाँ, छठा achieving economic production. Economic production हम सीख क्या रहे हैं, पहले होलसेलर क्या सर्विस दे रहा है मैन्युफैक्चरर को, तो ये एक ऐसा सर्विस भी देता है क्योंकि ये बहुत ह्यूज मात्रा में डिमांड करता है, बहुत क्वांटिटी में डिमांड करता है, जिससे ये बहुत ह्यूज मात्रा में प्रोडक्शन भी करता है। ज्यादा प्रोडक्शन करेगा तो हमारे किसी भी गुड्स का रेट क्या होगा बताओ, कम या ज्यादा? कम। तो इकोनॉमी मतलब होता है सस्ता और प्रोडक्शन मतलब होता है माल, सस्ता माल बनाने में अचीव, तभी ये सस्ता माल बना पाएगा जब ये इसको क्वांटिटी ज्यादा ऑर्डर देगा। तो कहीं ना कहीं ये भी मदद कर रहा है इसका, ठीक है ना। तो पहला पॉइंट क्या था हमारा, देखो प्रोवाइड इंफॉर्मेशन डिमांड, डिमांड के बारे में बता रहे हैं। इसके बाद मिडल मैन फाइनेंशियल मतलब एडवांस पैसे दे के हेल्प कर रहा है, एडवर्टीजमेंट कर रहा है हमारा यहाँ पे, प्रोवाइडिंग स्टोरेज फैसिलिटी कर रहा है और सस्ता माल बनाने में कहीं ना कहीं मदद कर रहा है हमारा। ये कौन कर रहा है, होलसेलर। किसकी मदद कर रहा है, मैन्युफैक्चरर की, ठीक है। इसके बाद ये क्या सर्विस प्रोवाइड करता है रिटेलर को, इजी आपका सप्लाई ऑफ गुड्स। रिटेलर अब इसकी बात कर रहे हैं, अब ये इसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या सोच रहे हैं। होलसेलर आराम से रिटेलर को सामान मिल रहा है, रिटेलर के घर के आसपास ही हमेशा होलसेलर मिल जाता है, फैक्ट्री आसपास नहीं मिलता। मान लो फैक्ट्री अगर हरियाणा में है तो होलसेलर तो दिल्ली में बहुत सारे हैं आपके दिल्ली के अंदर, तो रिटेलर को अगर होलसेलर में हटा दूं ना तो इसको बार-बार हरियाणा जाना पड़ेगा सामान लेने, कोई भी सामान कम हुआ हरियाणा, क्योंकि फैक्ट्री कहाँ है, हरियाणा है। होलसेलर क्या करता है, यहाँ से माल खरीद के इसके एरिया में एक दुकान ओपन कर लेता है और इसको सामान प्रोवाइड करा देता है। तो पहला benefit easy supply of goods, इसको इजीली सामान मिल जाता है, हरियाणा जाने की जरूरत नहीं है। दूसरा फाइनेंशियल हेल्प, फाइनेंशियल हेल्प ये कैसे कर रहा है इसकी? उधार माल देके। ये बोलता है ना चलो भाई ले जाओ, कल दे जाना, कोई बात नहीं। तो ये इसकी फाइनेंशियल क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। इसके बाद बेनिफिट ऑफ एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट भी करवा रहा है इसकी। कैसे? इसके पास बोर्ड नहीं है, दुकान लगा रखा है इसने, अपना एक दुकान बनाया हुआ है और बोलता है कि सर पता ही नहीं चलता ग्राहक को कि मैंने दुकान खोला, अभी नया नया ओपन किया है। तो इसने क्या बोला होलसेलर ने, मैं आपके लिए बोर्ड वगैरह बनवा देता हूँ, नाम वगैरह दे दो। तो इस कंपनी के नाम का इसने बोर्ड बनवा के इसके पास पहुंचवा दिया। तो क्या एडवर्टीजमेंट में हेल्प कर दी इसकी। अब इसके दुकान का भी ऐड हो रहा है और कंपनी का भी ऐड हो रहा है। और क्या हेड हो सकता है, इंफॉर्मेशन अबाउट न्यू प्रोडक्ट। जो भी नया प्रोडक्ट ये बनाएगा तो ये रिटेलर को बताएगा भाई नया प्रोडक्ट आया, रख के देखो, बहुत चल रहा है, डिमांड में है ये, बहुत सारे रिटेलर ले जा रहे हैं, आप भी रख के देखो। तो एक न्यू प्रोडक्ट के बारे में इसको जानकारी मिला। इसके बाद पैकिंग फैसिलिटी, इसको पैकिंग फैसिलिटी भी प्रोवाइड कर देते हैं। किस तरीके से पैक करेगा सामान को, किस तरीके से नहीं करेगा, उसके लिए पॉली बैग वगैरह भी प्रोवाइड कर देते हैं, कंपनी से आता है। जैसे कि मैंने ज्यादातर देखा है होलसेलर के कई बार थैला वगैरह जो बैग वगैरह होता है वो दे देते हैं, ये ले जाओ, इसमें सामान ले जाओ, कंपनी की तरफ से आए, कोई दिक्कत नहीं है। तो पैकिंग फैसिलिटी होता है, ठीक है ना। तो मैं बात कर रहा था यहाँ पे होलसेलर किस प्रकार से सहायता करता है एक मैन्युफैक्चरर की और किस प्रकार से सहायता करता है एक रिटेलर की। मैन्युफैक्चरर की सहायता करता है क्वांटिटी के बेस पे, एक तो इंफॉर्मेशन अबाउट डिमांड और मिडल मैन के तरीके से काम करता है, और फाइनेंशियल हेल्प कैसे करेगा बताओ, एडवांस पेमेंट दे करके, और एडवर्टीजमेंट कर, करता है गुड्स की, और क्या करता है आपका स्टोरेज और लास्ट सामान को सस्ता बनवाने में मदद करता है। होलसेलर रिटेलर की क्या मदद करता है, इजी सामान प्रोवाइड कर रहा है, एडवर्टीजमेंट करवा रहा है, उसकी फाइनेंशियली हेल्प कर रहा है, न्यू प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन दे रहा है, और पैकिंग फैसिलिटी कैसे पैक करे, जैसे कि ले जाओ कस्टमर को दो, ये सारी चीजें। सोसाइटी, सोसाइटी मतलब समाज को लेकर क्या मैन्युफैक्चरर कर रहा है। तो एडवर्टीजमेंट तो सोसाइटी के लिए करा ना उसने, गेट के ऊपर अपना बोर्ड लगा दिया सोसाइटी का नाम लिख के, तो एडवर्टीजमेंट तो हो ही गया। सबसे पहले control and market function. Control on market function का मतलब होलसेलर क्या करता है, आए दिन सामान का रेट घटता बढ़ता रहता है। होलसेलर क्या कहता है, लार्ज क्वांटिटी में खरीदता है और बहुत लार्ज क्वांटिटी में स्टोर करता है सामान को। तो कम से कम मान लो आ, सामान का रेट एक महीने तक तो स्टेबल रख सकता है ये, ठीक है। ये अलग बात है कि इसको पता चल जाता है होलसेलर को कि भाई मार्केट में माल नहीं है तो थोड़ा थोड़ा रेट बढ़ाएगा, लेकिन कंट्रोल कर सकता है, एकदम से बहुत ज्यादा हाइक नहीं होने देता। तो एक तो ये क्या कर रहा है, कंट्रोल मार्केट का फंक्शन, मतलब रेट जो हमारा बढ़ जाता है घट जाता है उस फंक्शन को कंट्रोल करना, क्योंकि कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिसका आधे आधे घंटे में रेट चेंज होता है। मान लो इसने कपड़े का ही काम किया तो ये कैसे कपड़ा मैन्युफैक्चर करेगा, धागे से करेगा। धागा लेके आया अभी एक सौ दस रुपए का बंडल था, फिर लेके आया एक सौ बारह का हो गया।
फिर अगली बार उसने ऑर्डर किया, बोला भाई रेट बढ़ गया, अब 113 का हो गया, फिर हो गया पिचानवे का, तो ये चलता रहता है। तो इसने तो एक बार में सामान खरीद लिया ना, रिटेलर को तो उसी रेट पे दे रहा है ना, रिटेलर बोलेगा भाई अभी तो ले गया था, तो उसका पुराना माल पड़ा हुआ तो दे देगा एक अच्छा रिलेशनशिप बनाने के चक्कर में। और उससे क्या होगा, क्या मार्केट को इसने क्या करा, कंट्रोल, प्राइसिंग क्या कर लिया इसने, कंट्रोल। इजी अवेलेबिलिटी सोसाइटी के लिए नंबर वन पे लिख सकते हो, इजी अवेलेबिलिटी टू पे, जैसे भी सुविधा लगे आपको। इजी अवेलेबल कैसे, बहुत आसानी से इसको गुड्स अवेलेबल करवा रहा है। और क्या आपका सिलेक्शन फैसिलिटी, सिलेक्शन फैसिलिटी का मतलब अब बहुत सारे ऑप्शन मिल गए इसको कि ये सामान लेना है, ये सामान लेना है, एक ही कंपनी का, मान लो आपका हिंदुस्तान यूनिलीवर का तो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, तो ये इसको प्रोवाइड कर रहा है, ये फ्लेवर लो, इस तरीके का ये फ्लेवर भी है, इसमें सारी चीजें प्रोवाइड कर रहा है इसको। इसके बाद आगे क्या कहता है, बेनिफिट ऑफ एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट का बेनिफिट हो गया। इस रिमूवल ऑफ आपका कंज्यूमर कंप्लेंट, देखो कस्टमर कंप्लेंट किसको करता है, रिटेलर को, रिटेलर किसको करता है, होलसेलर बाई किसको करेगा, तो कहीं ना कहीं होलसेलर कस्टमर का यानी सोसाइटी का।